आओ बच्चों, आज हम क्लास नाइन सब्जेक्ट मैथ्स की वर्कशीट नंबर 41 पर चर्चा करते हैं, जो डिपार्टमेंट द्वारा भेजी गई है और जिसका टॉपिक है volume of cuboid and cube, घनाभ और घन का आयतन। इसे शुरू करने से पहले चलो एक activity करते हैं। Activity में हमने एक खाली क्यूबॉइडल बॉक्स लिया, घनाभकार बॉक्स लिया और इसमें पता लगाने की कोशिश करते हैं कि बॉक्स में कितना स्पेस है। इसको पता लगाने के लिए हम एक घन लेंगे जिसकी भुजा की लंबाई एक मात्रक हो। घनाभाकार बॉक्स द्वारा घेरे गए स्थान को मापने के लिए हम उसमें एक मात्रक लंबाई वाले घन को भरेंगे और फिर देखते हैं क्या होता है। अब देखिए बॉक्स में हम जो है घन को भरते जा रहे हैं एक एक करके। यस, एक एक करके हम भरते चले जा रहे हैं। देखिए अब ये पूरी की पूरी जो है एक लाइन जो है वो हमारी भर जाएगी और हम देखेंगे कि हमारे पास जो है सात जो है रोज़ बनी और तीन जो है वो कॉलम्स बने। तो हमारे पास एक रो में, एक लेयर में तीन गुणा सात बराबर इक्कीस घन हुए, इक्कीस क्यूब्स हुए। और पूरा जो है ये जो घनाभ भरेगा वो तीन रोज़ ऐसी होंगी जिससे घनाभ पूरा भर जाएगा। तो इन टोटलिटी इस घनाभ में तीन गुणा इक्कीस बराबर तिरसठ घन का स्थान है और इस बॉक्स की लंबाई सात मात्रक, चौड़ाई तीन मात्रक और ऊंचाई तीन मात्रक है। अतः बॉक्स द्वारा घेरे गए स्थान में तिरसठ घन आएंगे जो कि लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई को गुणा करके मिले। अतः किसी वस्तु द्वारा घेरे गए स्थान की माप उसका आयतन कहलाती है। अतः घनाभाकार बॉक्स का आयतन सात गुणा तीन गुणा तीन बराबर तिरसठ घन मात्रक है। अतः हमें घनाकार और घनाभाकार वस्तुओं का आयतन ज्ञात करना है तो हमें फॉर्मूला जो है वो लाना होगा। Volume of Cuboid घनाभ का आयतन बराबर लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई और घन का आयतन बराबर साइड गुणा साइड गुणा साइड भुजा गुणा भुजा गुणा भुजा। दोनों के मात्रक घन मात्रक क्यूबिक यूनिट्स हैं।
चलो बच्चों, अब पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं। एक माचिस की डिब्बी है जिसकी लंबाई चार सेंटीमीटर, चौड़ाई 2.5 सेंटीमीटर और ऊंचाई जो है 1.5 सेंटीमीटर है। ऐसे 12 बॉक्सेस का हमें आयतन निकालना है। तो अब बच्चों देखो, हमें लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई दे रखी है और जो माचिस की डिब्बी है वो कौन से आकार की है? घनाभाकार। तो हम घनाभ का आयतन Volume of Cuboid का फॉर्मूला लगाएंगे एल बी एच, जो हुआ four into two point five into one point five और उसको हल करके हमारे पास पंद्रह सेंटीमीटर Cube आया। अब एक बॉक्स का आयतन जो है पंद्रह सेंटीमीटर Cube है, तो बारह ऐसे बॉक्सेस का आयतन क्या होगा? बारह गुणा पंद्रह बराबर एक सौ अस्सी सेंटीमीटर Cube. चलो बच्चों, अब जो वर्कशीट में प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस दिए गए हैं उन्हें करते हैं। पहला क्वेश्चन है, length, breadth and height of a cuboidal room are three metre, four metre and three metre respectively. Find the volume. तीनों विमाएँ अलग-अलग हैं, तो ये हमारा घनाभाकार हुआ। तो अब हम घनाभ का आयतन निकालेंगे जो हुआ एल बी एच, यानी लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई। तो चलो करते हैं। घनाभाकार कमरे का आयतन बराबर एल बी एच बराबर पाँच गुणा चार गुणा तीन, पाँच चौक बीस, बीस दिया साठ, साठ मीटर Cube. दूसरा क्वेश्चन है, एक घनाकार बॉक्स की भुजा दस सेंटीमीटर है, उसका आयतन निकालिए। तो हमें मालूम है कि घन का आयतन जो है वो भुजा गुणा भुजा गुणा भुजा है, तो दस गुणा दस गुणा दस हो गया हज़ार क्यूबिक सेंटीमीटर, हज़ार सेंटीमीटर Cube. आशा है बच्चों आपको सब कुछ समझ आया होगा। आज के लिए बस इतना, फिर मिलते हैं, बाय बाय।